भारत की प्रगती का एक स्वप्न आज जापान के सयोग से साकार होने जा रहा है। प्रशिक्षन केंद्र का निर्माण जहां 4,000 से अधिक कर्मचारियों को नई तक्नीकी का प्रशिक्षन दिया जाएगा। और फिर नदी, सड़क और रेल लाइन्स को पार करते हुए कई पुलों का निर्माण होगा। इस परियूजना के निर्माण में 20,000 से अधिक लोगो को रोजगार मिलेगा समुद्र पहाड शहर हर बाधा को लांगते हुए पांच करोड से अधिक नागरिकों के आर्थिक विकास को बढ़ावा देते हुए आगे बढ़ेगा ये रेल मार्ग जापान के तक्नीकी सहयोग से बनी ये रेल अतुल्निय होगी इस उच गती के रेल के आने से राष्ट्र की उन्नती होगी वन नाव भारत का निर्माण होगा एतिहासिक साबरमती स्टेशन का नवीनी करण होगा जो इस परियोजना का आरम स्थल है 320 किलोमिटर प्रती घंटे की गती से चलने वाली इस ट्रेन की अंतर राष्ट्रिय मानुकों के अनुसार सखन जाच होगी मुंबई टर्मिनल से एहमदबाद के 8 घंटे के सफर को मातर दो घंटे में तै करेगी ये हाइस्पीड रेल सालाना डेर करोड यात्री इस से लाभानवित होंगे वह भारत का नाम उचगती रेल के आधुनिक तक्नीकी का सफल उपयोग करने वाले राष्टों की शेणी में अंकित हो जाएगा और इस प्रकार संकल्प से संब्रिद्धी की ये गौरव्यात्रा पूरी होगी जाएगा